एश्ट्री के कई लोग मौझूद है चलिए आपको भी बताते हैं किसे जब जब धर्विंदर ने हेमा के लिए लोगों से पंगे लिये और उन्हीं सब ही लोगों को अपना दुस्मन बना लिया था दोस्त शुरुआत राजकुमार से कर लेते हैं जो अपने जब आउने में हेमा मालनी से साधी करना चाहते थे मगर जब उन्हें पता चला था कि धर्विंदर भी हेमा से प्यार करते हैं तो जान बूझ कर हेमा की सामने धर्विंदर का मजाक बनाने लग जाते थे मगर एक दिन गुश्य में आकर धर्विंदर ने राज कुमार का कालर पकड़ लिया था जिसके बाद जैसा कैसे उस जगड़े को सांत किया गया था भाई जितिंधर के साथ तो हिमा मालनी की साधी होने जा रही थी हिमा के लिए तो जितिंधर ने अपने गल फ्रेंड सोभा कपूर तक को छोड़ दिया था उस बक्त सोभा धर्विंदर जी के पास मदद के लिए पहुची थी धर्विंदर तो पहले से हिमा की साधी रोकना च जाते थे फिर क्या उन्हीं एक और बजा मिल गई नसी में धूद होकर धरम पाजी सीधी हमा मालनी के घर जा पहुंचे मंड़ पर उन्होंने इतना हमगामा किया कि यह साधी तूट गई जिसके बाद ही माने धरम जी से साधी कर ली धरम पाजी से सुपरेश्टार गुमिंद से भी अपनी लेडी लब के लिए पांगाल ले चुके हैं घहां हेमा मालनी के एक फिल्यम से गुविनदा ने आखरी मूखे पर अपना नाम पीछे खीची लिया था हमाने उन्हें कितना समझाया लेकिन गुविनदा नहीं माने पर गुविनदा को माज़ बुर उस फिल्य में काम करना पड़ा था हिंत लिए तो धरम पाजी फिल्म ये डाइरीस्टष सुभाष गाई से लडाय कर चुकें ये तरह साल यू आ था जड़ाया था बहुत जरूरी है तो मेरी बिलिंग ड्रेस पहलूंगी लेकिन बिकिन तो बिल्कुल नहीं लेकिन सुवास गहाई नहीं मामानी सी कहा कि आपको कंट्रेक्ट में लिखा है कि आप डाइरेक्टर को इस तरह से माना नहीं कर सकती है फिरी क्या धर्विंदर डाइरेक्टर की पास पहुचा और जाते हैं उन्हें थपड़ी जड़ा दे देते यह एश्टार जिन है धरम जी ने हिमा के लिए दुस्मानी मूल लिया यहां तक कि अपनी बीवी परकास कोर और बेटे सनी देबल से पंगाले चुके हैं साइद यही बज़े हैं कि हिमा माली ने धरम जी को अपना लाइफ पार्टनर चुना क्योंकि उन्होंने हमेशा उन्हें दूसरे से प्रोटेक्ट किया और उन्हें कभी किसी चीज की कमी या फिर टेंशन लेने नहीं दिया दोस्तों मेरा वीडियो अच्छा लेगी तो नीची लेल बटन दबा कर चाइनल सिस्क्राइब जरूर कर दे वीडियो अच्छा लेगी तो वीडियो लाइक कर दे